कि कि अक्सर एक कोशन में बहुत सारे स्टूदेंट्स का मेरे पास आता है कि ऑफ्टा 12 या ग्रेजवेशन जीए फेयर ओप्ट करना चाहिए या कों से कॉर्स पर जाना चाहिए देखिए सबसे पहले तो एक difference है कि CMT association ने जो CMT course कराती है जो US की body है उन्होंने ऐसी कोई eligibility नहीं बना रखी है कि CMT किसको करना है तो minimum eligibility हम 12 लेके चलते हैं कि if you are completed your 12 standard you can opt for CMT level 1 पहले चीज के लिए पट CFA institute ने एक guideline दे रखी है एक minimum eligibility बना रखी है कि to opt या to enter into the CFA you must in third level of in third year of your degree जो आपगी graduation degree यानि कि पैचलर अगर आप third year में हो तो you can apply for CFA level 1 तो 12 के बाद directly आप CFA नहीं कर सकते हैं हां कर सकते हैं एक option दे रखा है वो यह है कि अगर आप 4 years का work X है into the investment research already तो आप 12 के बाद भी CFA कर सकते हैं तो मैं कहूंगा कि आपने graduation mission जिस भी stream में कर रहे हूं चाहें आप commerce हो science हो art हो third year जैसी आप appear करते हैं आप apply कर सकते हो CFA के लिए level 1 के लिए और CMT के लिए after 12th ये apply कर सकते हो तो after 12th which course जो कि आपको stock market में directly entry दिला सकता है CMT अब बात करते हैं कि तोनों में से कौन सा opt करना चाहिए और क्यों देखिए 12th के बाद या graduation के बाद students या parents को इतना knowledge नहीं होता है कि यह जो specific course है जो कि थोड़ा हटके हैं हमारे traditional course से जिसमें CA, CAS, CWA आते थे और MBA भी आता है इन से हटके कुछ specific जिसको हम कैसे हैं finance line में यह courses है CMT हो गया और CFA हो गया यह दोनों course है तो stock market और investment से related लेकिन CMT का more focus short term trading पर है short term analysis पर है जैसे कि आपको आज कोई stock खरीदना है और कल बेचना है परसो बेचना है या एक महीने में बेचना है इसको हम कहते है short term trading है analysis करना इस तरीके के decision making वाली जो jobs होती है यहने कि आपको लोगों को advice करना होगा या फिर आपको research reports बनानी होंगी या फिर आपको खुद trade करना पड़ सकता है company के बयाब पर या अपने clients के बयाब पर इस तरीके के जो profiles होते है और अगर आप जाते हो fundamental line में long term investment अपने सुना होगा mutual fund है तो mutual fund के अंदर long term investment किया जाता है same अगर आपका origin पैसा लगाने का stock खरीदने का origin होता है वो long term हो जाता है एक साल से ज़्यादा दो साल से ज़्यादा तो उसमें जो research की जाती है वो company के point of view से की जाती है माली जो stock कौन सी company का है वो company का जो 5 साल 10 साल का record है balance sheet है financial projection statements है वो सब कैसी है उनके base पे valuations करके results निकाल के एक core decision लिया जाता है कि इस company की value है वो high है या over price है या lower price है इस तरीके decisions लिये जाते हैं वो CFA लेता है तो अगर आप fundamental research line में जाना चाहते हैं long term research line में जाना चाहते हैं तो आप CFA करिए अगर आपका जो motive है चार्ट टेक्निकल चार्टिंग को देखना है decision making के लिए सिर्फ price analysis को करना है indicators के base पे करना है short term trades पे काम करना है तो आप CMT करिए तूनों में opportunity कैसी है देखे CFA as compared to CMT थोड़ा सब पुराना है और इंडिया में भी उसकी जो जिसको आप कह सकते recognition है वो थोड़ी पुरानी हो चुकी है आज के time पे as compared to CMT तो कहीं न कहीं वो थोड़ा प्राइज लेता है क्योंकि jobs prospects CFA में ज्यादा होंगे as compared to CMT क्योंकि already इंडिया में अभी fundamental ground पे काम ज्यादा होता है technical ground पे कम होता है fundamental ground based company ज्यादा है जो की investment करवाती है insurance करवाती है या कुछ research करवाती है technical ground पे अभी कम है इसलिए job prospects CFA के ज्यादा अच्छे लेकिन CMT भी दीरे दीरे ग्रोप कर रहा है technical research भी अपनी एक जगे बना रहा है इंडिया मार्केट में तो आप CMT भी opt कर सकते हो और अगर आप 12 के बाद ही opt कर लेते हो it's better than कि आप CFA के बाद करोंगे तो CMT अगर आप 12 के बाद ही opt करके CMT complete करते हो till your organization it is added advantage for you to get your job into the stock market field तो यह आपको याद रखना है कि CFA and CMT में यह major difference आता है दूसरा difference आता है कि हम किस तरीके के काम को करना चाहते हैं तो यह कि यह अभी decide नहीं होगा अभी आपको course opt करना होगा उसके बाद आप जब course दीरे-दीरे करेंगे let's suppose आपने CMT level 1 किया you go for the job अगर आपने CFA level 1 किया you go for the job and after that आपका experience आपको बताएगा कि आप कैसे कैसे इस field में grow करते चले जाहिए तो इतना सही आपको suggestion देना था कि CFA और CMT आप अपनी सुच और समझ से इस्तमाल कर सकते हैं कि कैसे इनको आपने opt करना है अगर 12 के बाद opt करना है तो CMT opt करें और अगर graduation final year में opt करना है तो और सूम झाल सब्सक्तों करें ग्रीम करेंट तो